Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही famous poet Saint John Henry Newman की poem Lead Kindly Light. Friends, ये पोएम बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, इसे एक हिम की तरह भी गाया जाता है और गांधी जी की बहुत ही फेवरेट पोएम्स में से एक थी ये। इसे 1833 में लिखा गया था और इसकी ओरिजिनल टाइटल थी the Pillar of the Cloud. इसे पब्लिश किया गया था 1834 में इन the British Magazine. ये पोएम 24 लाइंस की है और 4 सेस्टेट्स में बांटी गई है। हर सेस्टेट की राइमिंग स्कीम है A B A B C C. Friends, इस पोएम की थीम है फेथ इन गॉड, यानी गॉड पे विश्वास करना। इस पोएम के पीछे एक छोटी सी स्टोरी है और वो ये है कि न्यूमैन जो थे वो एक यंग प्रीस्ट थे और इटली में गए थे, जहाँ जाने के बाद उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी और वो 3 वीक्स तक ट्रैवल नहीं कर पा रहे थे, इतनी ज़्यादा उनकी तबीयत ख़राब थी। और उसी समय उन्हें एक होप थी कि ज़रूर वो ठीक हो जाएंगे, अपनी फैमिली के पास वापस लौट पाएंगे, और तभी उन्होंने ये पोयम लिखी है। इस पोयम में ही उनकी जो फेथ है गॉड में वो हमें बहुत ही ब्यूटीफुली दिखाई देता है। उन्होंने ये हमें समझाया भी है बहुत beautifully. Friends, Saint John Henry Newman ये एक इंग्लिश थियोलॉजियन और पोएट थे। पहले ये एक एंग्लिकन प्रीस्ट थे, लेकिन बाद में ये कैथोलिक प्रीस्ट बन गए और एक कार्डिनल भी बन गए। इनकी जन्म हुई थी 21 फरवरी 1801 में और इनकी डेथ हुई थी 11 अगस्त 1890 में। इन्हें 2019 में कैथोलिक चर्च में कैननाइज किया गया था, यानी इन्हें संत की जो उपाधि होती है वो दी गई थी। इनकी फेमस वर्क्स में Apologia Pro Vita Sua, Tract 90, Grammar of a Saint, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Lead kindly light amidst the encircling gloom. Friends, यहाँ Kindly Light जो है वो गॉड को या होली स्पिरिट जो है उसे कहा गया है। तो पोएट गॉड से कहते हैं कि मुझे Lead करिए, यानी मुझे रास्ता दिखाइए इस ग्लूम में, इस अंधेरे में जिसने मुझे चारों ओर से घेर लिया है। मैं इसके बीच में फंसा हुआ हूँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए आप मुझे रास्ता दिखाइए, रोशनी दिखाइए। Lead thou me on. Friends, thou का मतलब होता है यू। ये एक ओल्ड इंग्लिश वर्ड है, इसका मतलब होता है यू, और यहाँ पर ये यूज़ हुआ है Kindly Light या गॉड के लिए। तो पोएट कहते हैं कि आप मुझे आगे ले चलिए, मुझे आगे रास्ता दिखाइए। The night is dark and I am far from home, यानी अंधेरी रात है और मैं अपने घर से बहुत दूर हूँ और मैं अपना रास्ता नहीं चुन पा रहा हूँ।
Lead thou me on, इसलिए मुझे रास्ता दिखाइए, मुझे आगे ले चलिए। कीप दाउ माई फीट, यानी आप मेरे कदमों का ख्याल रखिए, मैं सही रास्ते पर हूँ या नहीं हूँ इस बात का भी ध्यान रखिए। I do not ask to see the distant scene, और मैं जो दूर की चीज़ें हैं उन्हें नहीं देखना चाहता हूँ। मैं बहुत दूर आपसे नहीं जाना चाहता हूँ, धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहता हूँ और चाहता हूँ कि आप मेरे साथ चलें, मुझे रास्ता दिखाएं। One step enough for me, और एक ही कदम मेरे लिए काफ़ी है, मैं एक बार में एक ही कदम लेना चाहता हूँ। यानी मैं स्लोली स्लोली चलना चाहता हूँ, आपके साथ चलना चाहता हूँ, आपसे दूर नहीं जाना चाहता, क्योंकि मुझे विश्वास है कि आप ही मुझे रास्ता दिखाइएगा। I was not ever thus, यानी मैं हमेशा ऐसा नहीं था, हमेशा आपके करीब में नहीं आना चाहता था। Nor prayed that thou shouldst lead me on, और ना ही कभी ये प्रे करता था कि आप मुझे रास्ता दिखाएं, मुझे मेरे घर पहुंचाएं। यानी मैं पहले इस बीमार होने से पहले मैं इतना ज़्यादा धार्मिक नहीं था, मैं आप में उतना विश्वास नहीं करता था, मगर अब सिचुएशन चेंज हो गई है, अब मुझे आप पर फेथ है, आप पर विश्वास है। I love to choose and see my path, यानी मैं खुद ही अपने रास्ते को चुनता था, देखता था, आपको याद भी नहीं किया करता था मैं जब कोई डिसीजन लेता था तब। But now lead thou me on, मगर अब मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया है और मैं चाहता हूँ कि आप मुझे रास्ता दिखाएं, आप मुझे आगे ले चलें। I love the garish day. Friends, garish का मतलब होता है चमकीला या ब्राइट, तो मुझे वो ब्राइट डे बहुत पसंद था जब सूरज की रोशनी छाई रहती थी हर जगह, यानी जब मेरे जीवन में कोई तकलीफ़ नहीं थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। And spite of fears pride ruled my will, और भले ही मुझे डर होता था डेथ का या इस बात का कि मैं आपसे दूर हो जाऊंगा, मगर फिर भी मैं इतना इन बातों पर ध्यान नहीं देता था क्योंकि मेरी ईगो ने मेरे विल पर काबू पा लिया था। मैं अपनी ईगो के कारण कुछ भी सोच नहीं सकता था सही से। रिमेंबर नॉट पास्ट ईयर्स, और मैं अब उन बीते हुए सालों को याद नहीं रखना चाहता हूँ। जो मुझसे मिस्टेक्स हुई हैं मैं उन्हें याद नहीं रखना चाहता हूँ, उन्हें भूलना चाहता हूँ। So long thy power hath blessed me, यानी इतने लंबे समय तक आपने मुझे ब्लेस किया है, अपनी ताकत से आपने मेरा ख्याल रखा है। Sure it still will lead me on, और इसलिए ज़रूर ही मुझे ऐसा लगता है कि आप आगे भी ऐसा ही करेंगे, आगे भी आपकी रोशनी मुझे रास्ता दिखाएगी, आगे भी आप मेरा ऐसे ही ख्याल रखेंगे। Over the moon and fen, over crag and torrent, फ्रेंड्स, ये मूर, फेन, क्रैग, टॉरेंट ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ लैंडस्केप्स हैं या टेरेन जो कहेंगे वो हैं। तो पोइट कहते हैं कि कैसा भी रास्ता क्यों ना हो, आप उन सभी रास्तों पर मेरे साथ देंगे, मुझे रोशनी दिखाएंगे ताकि मैं सही रास्ते पर चल सकूं। मुझे आप पर इस बात का पूरा विश्वास है। Till the night is gone, और ऐसा तब तक होगा जब तक ये रात ख़त्म नहीं हो जाती, मेरे जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो ख़त्म नहीं हो जाते। And with the morn those angel faces smile, और सुबह होने के साथ ही उन ब्यूटीफुल फेसेस पर जो कि एंजल्स की तरह हैं उन पर एक स्माइल होगी, वो खुश लगेंगे। Which I have loved long since and lost a while, वो चेहरे उनके हैं जिन्हें मैंने बहुत समय से प्यार किया है और वो फिर उन्हें मैंने खो दिया है, यानी उनकी डेथ हो गई है, वो अब मेरे साथ नहीं है। यानी फ्रेंड्स, ये जो जर्नी की पोइट बात कर रहा है, जिस रास्ते पर गॉड को कह रहा है कि वो उसे अपने साथ ले चलें, वो रास्ता हेवन तक जाता है। पोइट चाहता है कि गॉड उसे उसके साथ हेवन ले चलें, जो उसका घर होगा, जहाँ वो शांति से रह सकेगा इस जर्नी के बाद और अपने सभी लव्ड वंस के साथ होगा, फिर वो कभी अकेला नहीं होगा। Meantime along the narrow rugged path, और तब तक जब तक हमारी जर्नी पूरी नहीं होती, हमें इस नैरो पाथ पर जो कि बहुत रफ है उस पर दाई सेल्फ हैज़ ट्रॉड, आप खुद चल चुके हैं। ये जो रास्ता है जो हमें हेवन तक ले जाएगा, आप उस पर खुद भी चल चुके हैं। इसलिए lead saviour lead me home in childlike faith, यानी इसलिए मुझे रास्ता दिखाइए मेरे सेवियर, मेरे मालिक, मुझे मेरे घर का रास्ता दिखाइए, क्योंकि मैं अब आप पर विश्वास करता हूँ और मेरा ये फेथ किसी बच्चे के फेथ की तरह प्योर है, बिल्कुल चाइल्ड लाइक फेथ है मेरा। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरा ये फेथ नहीं तोड़ेंगे, आप मुझे रास्ता दिखाएंगे और मुझे मेरे घर पहुंचा देंगे। होम टू माय गॉड, और मेरा घर कहाँ होगा तो मुझे मेरे घर ले चलिए मेरे गॉड के पास, यानी हेवन में। To rest forever after earthly strife, ताकि मैं जब अर्थ पर अपनी इस जर्नी को, इस लेबर को ख़त्म करूँ, तो उसके बाद हेवन में मैं गॉड के पास आराम से रह सकूँ। वहाँ मुझे किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी, मैं हमेशा के लिए आराम से रहूँगा, रेस्ट में रहूँगा। In the calm light of everlasting life, उस धीमी रोशनी में जो कि एवरलास्टिंग लाइफ की है, यानी इटर्निटी की है।
इटर्निटी का मतलब ये होता है, जो क्रिश्चियन धर्म में मानते हैं कि डेथ जो है वो सिर्फ शरीर का होता है, जो सोल है वो हमेशा के लिए ज़िंदा रहती है, वो इमॉर्टल होती है और वही इटर्निटी को प्राप्त करती है। यानी मैं ये चाहता हूँ कि जब ये जर्नी ख़त्म हो जाए, जब अर्थ पर मैं अपना सारा समय पूरा कर लूँ, तो मैं हेवन आ जाऊँ गॉड के पास, और वहाँ अपनी बाकी की जो एवर लास्टिंग इमॉर्टैलिटी है उसे आराम से बिताऊँ, मुझे किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बात और मैं बताना चाहती हूँ कि ये जो फोर्थ स्टैंजा है, ये जो फोर्थ सेस्टेट है, ये हेनरी न्यूमैन ने नहीं लिखी थी। ये एक पायरेट वर्स है। जब इसे पब्लिश किया गया था इस पोएम को, तो ये वर्स, ये स्टैंजा ऐड कर दिया गया था और इसे लिखा है एडवर्ड हेनरी बिकरस्टेथ ने, जो बाद में बिशप ऑफ एक्सेटर के नाम से भी ज़्यादा फेमस हुए। तो फ्रेंड्स, इस बात से न्यूमैन को बहुत प्रॉब्लम्स भी हुई थी। उन्होंने इस बात पे कंप्लेन किया कि ये उनकी लिखी हुई वर्स है तो इसे नहीं ऐड करना चाहिए। तो बहुत जगह जब हिम्स गाए जाते हैं तो उसमें इस स्टैंजा को इंक्लूड नहीं किया जाता है, मगर फिर भी इसे पोएम का हिस्सा माना जाता है, तो मैंने इसे भी एक्सप्लेन किया है। फ्रेंड्स, इस पोएम में पोएट बहुत ही सिंपली बता रहे हैं कि किस तरह उन्हें गॉड पर फेथ है। भले ही वो बीमार हैं, प्रॉब्लम्स में हैं, उन्हें अपनी जो जर्नी है वो क्लियरली समझ में नहीं आ रही है कि कैसे पूरी करनी है, मगर उन्हें गॉड पर विश्वास है। वो जानते हैं कि गॉड उसे रास्ता दिखाएंगे और जब ये जर्नी कंप्लीट हो जाएगी, ये अर्थ पर उनका जो जीवन है वो कंप्लीट हो जाएगा, तो उन्हें हेवन में एक प्लेस मिलेगा जहाँ वो फॉरएवर के लिए रेस्ट कर सकते हैं। उन्हें इमॉर्टैलिटी मिलेगी और साथ ही उन्हें इटर्निटी भी मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये थी John Henry Newman की पोएम Lead Kindly Light.